एक आल्राउंडर ऐसे ही नहीं आल्राउंडर बन जाता है उसमें जीत का जजबा कूट कूट कर भरा जाता है और जबर्दस्ट लगन से उसके हुनर को चमकाया जाता है एक महीना या एक साल नहीं एक अर्से की महिनत के बाद आल्राउंडर तयार किया जाता है फिर कले इम्तिहान से उसका सामना खराया जाता है चरते सूरज के गर्म थपेड़े हो या ढलती शांग की नर्म हवा शाहे हर चुनोती को धूल में उड़ाने की ताकत हो या दुश्मन को तेजी से माद देने की कला मुश्किल से मुश्किल राहों से पार पाकर दुनिया को अपने होने का एहसास दिला कर तब जाकर वो एक आल राउंडर कहलाता है ऐसे ही नहीं कुल आल राउंडर बन जाता है न्यू हॉलेंड च्छती सो डैश टू आल राउंडर देता है सरवाद एक उपयोगी पावर जिससे आप चलाएं बड़े सा बड़ा इंप्लिमेंट आसानी से और इसका एफपीटी एंजिन दे सबसे ज्यादा टॉर्क और सबसे कम डीजल खपत जो बनाए हर मुश्किल आसान और दे डीजल की भरभूर बचट इसका हेवी ड्यूटी सिंक्रो मेश 12 प्लस 3 गियर बॉक्स दे हर काम को तेजी से करने की क्षमता और सबसे ज्यादा रोड स्पीड 3600-2 में है सेंसुमैटिक 24 हाइड्रालिक सिस्टम जिसमें है 2000 किलोग्राम लिफ्ट किपासिटी और बेबारी कंट्रोल जिससे मिले एक समान गहराई यानि फसल लहलाहाई 3600-2 आल राउंडर नाम ही काफी है 3300-2 आल गह शितास्टम 39. हाईजर लिफ्ट किस्टम 3300-4 लिफ्टम